stress testing आप लोगों को अगर नहीं पता पीछे करके news आई थी जिन लोगों को पता है उनको ये था कि अब stress testing हो रही है और अभी तक results नहीं आए हैं किसी भी AMC ने सेवी को अभी तक results जमान नहीं कराएं और इन feature करवा देंगे ठीक है इस result में दो चीजे main होंगी कि आपके पास large cap का exposure कितना है और साथ ही साथ आपके पास cash and cash equivalent कितना पड़ा है ठीक है अगर ये दोनों number मिला के 10 से उपर है तो ठीक है आप सिर्फ pass तो हो गए लेकिन अगर ये नंबर 15 से उपर है तो बहुत बढ़िया है और अगर 10 से नीचे है तो थोड़ा सा risky वली बात है वीडियो देखने से पहले आगे बढ़ने से पहले बहुत बड़ा disclaimer देदूं कि भाई देखो अगर तुम्हें यहाँ पर Tata small cap, Union small cap, Mahindra small cap इन तीनों में से अगर आपके से देखेंगे और third part बोलेंगे तो हम पक्का इसका third part बनाएंगे जिसमें हम और भी small cap कवर करने वाले हैं ठीक है अब यहाँ पर वापिस आ जाता हूं इन small cap की बात करने पर Tata, Union, Mahindra अगर आपके पस कोई है भी तो दो चीजे हैं अगर इनके result खराब आते हैं तो please, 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 exit मत कीजेगा जब तक official numbers सामने नहीं आ जाते, official number का मतलर है कि क्योंकि अभी न, CB9 से मांगा है, यह time ले रहे हैं तो यह थोड़ा बहुत changes करेंगे और changes करने के बाद यह पकड़ा देंगे कि यह result है, वो result main माने जाएंगे, जो हमने result निकाले हैं वो फरवरी के हिसाब से निकाले हैं, और please, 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 हाथ जोड़ रहा हूं, सिर्फ और सिर्फ इस वीडियो को देखके, exit का plan मत बनाईएगा, बस एक दिमाग में रखिएगा कि आपके fund के अंदर यह चीज है, और बेशक, आप SIP भी रोक देंगे, चल जाएगा, exit मत करिएगा, मैं पहले बता रहा होते हैं, तो screen tap को number दिख रहा होगा, आपका portfolio हम manage करेंगे, लेकिन अब बापिस वीडियो पर आते हैं, और देखते हैं Tata small cap, और Tata small cap कैसा करेगा, Union small cap कैसा करेगा, Mahindra कैसा करेगा, सबसे पहले नीचे आ जाते हैं, Tata के पास 50 stocks हैं, जिसमें से large cap में exposure में देखके डर गय जीरो, यह मैंने बहुत सारी websites पर चेक किया, ठीक है, मैंने फिर यह दूसरी website पर भी चेक किया, तो large और giant जीरो था, तो मतलब बिल्कुल जीरो है, यहाँ पर, cash और cash equivalent बहुत low है, 7% हो जाता है, normally वो भी नहीं है, तो इसका result तो बहुत बुरी तरह से fail है, अब इसके fail होन से आपको डरने की जरूरत नहीं है, पैनिक करने की जरूरत नहीं है, यह stress testing हो ही इसलिए रही है, कि यह panic के समय में कैसा behave करेंगे, और इसका मतलब यह नहीं है, कि आप अपने अंदर पैनिक करके फटा फट जाके exit करना, यार इसमें तो पैसा फस जाएगा, वही चीज नह पैसा आराम से निकाल पाओगे, ठीक है, अब union small cap की बात करूँ, तो इसके पास cash और cash equivalent 5.62 है, ठीक है, और इसके पास large में exposure है 2.49, इन दोनों को अगर मैं plus कर दूँ, तो roughly 8 के आसपास बनता है, तो यह भी almost मैं इसको मानूँगा, यह fail है, ठीक है, तो महिंदरा की बात कर है, ठीक है, यह पास हो गया, क्योंकि बहुत से लोगों ने अभी यह ले भी लिया है, तो यह तो था सारा का सारा stress testing, अगर आप इसका part 3rd चाहते हैं, तो प्लीज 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 कमेंट कीजेगा, तब हम 3rd पार्ट बनाएंगे, और भी Axis small cap, Kendra, Rubaiko small cap, बहुत सारे small cap ह है, जिनकी stress testing शायद आप देखना चाहेंगे, और इस तरह की वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, मैं बलते हैं अगली वीडियो